क्या आज आज एक तामीर करना चाहता हूँ तामीर होता है निर्मान क्या आज एक तामीर करना चाहता हूँ निरु करना चाहता हूं क्या एक तामीर करना चाहता हूं मैं गजल तस्वीर करना चाहता हूं और है तजुर्बे इश्क के जिन जिन खतों में कि हैं तजुर्बे इश्क के जिन जिन खतों में आपकी जागीर करना चाहता हूं के है पजुर्बे इश्क के जिन जिन खतों में आपकी जागीर करना चाहता हूँ और अब attitude देखिए के ये कलम घिसकर जिसे इन काग्जों पर लवज की शम्शीर करना चाहता हूँ के ये कलम घिसकर जिसे इन काग्जों पर लवज की शम्शीर करना चाहता हूँ और आपको फ्राज भाई शेर नजर करता हूँ के दिन के सूरज को पसीने में भिगा कर और अगर शेर पहुच जाए तो दाग ऐसे मिलने चाहिए कि एक आदा शीशा चाटक जाए के दिन के सूरज को पसीने से भिगा कर चांद सी तासीर करना चाहता हूँ के दिन के एकिट्यूट होना चाहिए शाहर के अंदर कि जब तक यह एकिट्यूट नहीं है आप सामने वाले को बता ही नहीं mêmes इसके हो कि आप बोलना क्या चाह रहे हो ये दर्द वर्द तो फिर त्यार होता रहता है तो दर्द भी आता रहता है वीच-वीच में तो शेर था कि दिन के सुरज को पसीने से भीका कर चांद सी टासीर करना चाहता हूँ और शेर क्या जो बस जहन में घर बसा ले कि शियर क्या जो बस जहन में घर बसा ले पार दिल के तीर करना चाहता है पार दिल के दोसो एक इस से ताजा नहीं हो सकता कुछ भी कल ही कुछ चंद अशार हुए एक गजल के तो मैं फिल अच्छी जमी है तो एक मतला और दो चार शेर जहां जहां तक इसके हुए है वहां वहां तक मैं बताता हूँ और खाशित देखी गए इस गजल में इसमें वहां के साथ में आ भी निकलेगी के बजम में आज प्यार बोलेगा के बजम में आज प्यार बोलेगा जिस्म का तार तार बोलेगा के बजम में आज प्यार बोलेगा जिस्म का तार तार बोलेगा और कुछ बहाने बचा लो हसने के कुछ बहाने बचा लो हसने के गम यहां बार बार बोलेगा कि कुछ बहाने बचा लो हसने के गम यहां बार बार बोलेगा और जान लूंगा या जान दे दूंगा परमभाई समालिए इसको के जान लूंगा या जान दे दूंगा के जान लूंगा या जान दे दूंगा ये तेरा एतबार बोलेगा और ये शेर जो जो यहां महबतों पर सुना करके गए है जो सुनाने वाले है तमाम आशिक वैसे भी मैं शायर को बोलता हूँ कि यह लाइसेंस्ट इव ट्रीजर होते है इनको लड़कियां छेड़ने के लिए दाद मिलती है और खुले आम सारे आम करते हैं काम यह मैं भी करता हूँ तो इसमें कोई शर्म वाली बात नहीं है तो यह यह शेर खासकर मुहबतों के शायर के लिए और वा के साथ में आह ना निकले तो यह मेरा दावा है कि जिसमें कितनी ताब बाकी है ताब होता है डर्द को जहेलने की ताकत कि जिसमें कितनी ताब बाकी है जो सबसे तेजवा बोलेगे ना सबसे बड़ा आशिक वोई है यहाँ तो दावा यही है कि आपको मुबंद करने के लिए बोल दिया लेकिन आप मुबंद नहीं कर पाएंगे कि जिसमें कितनी ताब बाकी है जिसमें कितनी ताब बाकी है यह सितम का वकार बोलेगा यह जिसमें कितनी ताब बाकी है और एक शेर में ना मैंने जिन्दगी को समेटने की कोशिश करी है अगर बात आप तक पहुँचे तो देखिए हम उम्र भर लड़ते बिढ़ते रहते हैं इंदू, मुसल्मान, सिक, खिसाई, ये, वो, सो लेकिन सचाई क्या है मैंने कोशिश करिया बया करने की अगर बात पहुचे तो दूआउं से नवाज दीजिएगा कि है जलाना, इसे या दफनाना कि है जलाना, इसे या दफनाना लाश पर एक्तियार बोलेगा कि जो मर गए, किसको मालूम है वो उसको जलाना है या उसको दफनाना है तो कौन बोलता है जिसके अधिकार में वो लाश होती है न वो ही बोलता है तो है जलाना इसे या दफना न लाश पर एक्तियार बोलेगा और मकता है कि हिजर के दौर में गजल कासिद हिजर के दौर में गजल कासिद दूपके जार जार बोलेगा एक गजल से आप लोगों को रूबरू कराता हूँ ये गजल असल में मेरी ये गजल परमभाई एक आवार्ड विनिंग गजल है ये एक महफिल में मैंने ये गजल कही थी रदीफ मिला था हमको जरूरी है तो मैंने कही थी और मैं बड़ा खुशकिस्मत था कि सुनील शाबादी जैसे शायर वहां थे और खुदा ने उनका जहन जो है वो जबत कर दिया और मेरे से ये गजल हो गए नहीं तो मेरा कोई वकार नहीं है उनके आगे कुछ भी कहने का तो मैं गजल पेश करता हूँ और यहां से देखे कि शायर के लिए क्या क्या जरूरी चीज़े होती है क्या मतलब कैसा होता है कुछ दो चार तीन चार शेर तो इसके ऐसे है कि अगर जो शायर, शायरी करना चाह रहे है वो अपने जहन में बसा ले इसको बस तो किसी सूरत रहो चाहे नजर आना जरूरी है किसी सूरत रहो चाहे नजर आना जरूरी है लिहाफे शुहरतों में जिस महका आना जरूरी है आप शायर हैं आपके भर में रोटी बनाने के लिए आटा नहीं हो लेकिन जब आप महफिल में जाए ना तो चमकदार कपड़े पहन के जाए इत्र लगा के जाए नहीं तो कोई आपको पूछने वाला नहीं है तो कुछ इसी मिजाज पर लिखी है ये क्योंकि मैं हमेशा बोलता हूँ गजल दो तरीके की होती है एक जो सुनाई जाती है और एक जो सुनी जाती है सुनी जो जाती थी, मैंने दो गजल, आपको कुछ-कुछ अशायर मैंने सुना दिये है ये वो गजल है जिसको सुनाया जाता है, इसको सुनते बहुत कम है लोग कि किसी सूरत रहो चाहे नजर आना जरूरी है लिहाफे शुहरतों में जिस्म महकाना जरूरी है और जरूरी है ना अपना ही ना बेगाना जरूरी है जरूरी है ना अपना ही ना बेगाना जरूरी है हमें बस ये जिन्दगी हर हाल अपनाना जरूरी है और ये शायर की जिन्दगी की सचाई है ये अगला शेर कि बहुत आसा है रस्ता शहर में अब काम याबी का हम गुरकपुर से शायर आते हैं हम मतलब छोड़े छोड़े कस्वों से शायर आते हैं आकर के बहुत अच्छा लिखते हैं फराज भाई बहुत अच्छा लिखते हैं बहुत उंदा लिखते हैं लेकिन यहां पर आकर के ना कहीं खो जाते हैं, वो क्यों खोते हैं? कि बहुत आसा है रस्ता, शेहर में अब कामियाबी का, मशक्कत की जरूरत के आँगिर जाना जरूरी है. वो बिचारे मशक्कत करते रहते हैं और उनको कोई तबज्जों नहीं मिल पाती है, तो मजबूर हो जाता है शायर फिर ये शेर कहने के लिए कि बहुत चोटा है रस्ता शेहर में अब कामयादी का मशक्कत की जरूरत क्या हगिर जाना जरूरी है और नजाने कौन आए काम कल किसको गिराने में इस रही समाह लिएगा जरूब कि नजाने कौन आए काम कल किसको गिराने में अमल में साजशे लाने को मैखाना जरूरी है यह सचाई बता रहूं मैं आपको यह हमारी सचाई है यह साहित के दुनिया के सचाई है कि नजाने कौन आए काम कल किसको गिराने में अमल में साजिशे लाने को मैखाना जरूरी है और भटकती है जवानी रोज जब इन्शाह रातों में किसी सूरच का रातों को निकल आना जरूरी है बटकती है जवानी रोज जब इन्शाह रातों में किसी सूरच का रातों को निकल आना जरूरी है और ये बहुत सच्चा शेर बता रहूं मैं आपको कभी शायरों को लड़ते हुआ देखा है तो कुछ नहीं देखा आपने गली महले में लड़ाई हो जाती है वो अच्छी लगती है क्योंकि उनका वकार यही है लेकिन जब शायर लड़ते है ना ओ तौबा मत पूछो अदब में काली नहीं मिलती है फिर वहाँ पे तो सब कुछ बेदब में होता है तो मैं क्या कहता हूँ मैं कहता हूँ कि फक्त कि जरूरी गर जरूरी गर नहीं तो फिर लहू क्यों बहाएं हम जरूरी गर नहीं होतो लहू फिर क्यों बहाएं हम दराने के लिए तो थोड़ा गुर्णा जरूरी है दराने के लिए थोड़ा सा गुर्णा जरूरी है और फक्त मशहूर होना हो सबके लिए फक्त मशहूर होना हो तो इतना जान ये साहब महबत हो या नफरत हो पर अफसाना जरूरी है कि महबत हो या नफरत हो पर अफसाना जरूरी है और मकता है कि बुलंदी ने दिया है ये हुनर भी अब उसे कासित कि बुलंदी ने दिया है ये हुनर भी अब उसे कासित खाजाने के लिए तो घर में तहखाना जरूरी है ऐसा है डॉक्टर भी जो होता है न वो हेवी डोज एक ही देता है तो एक फलसफा हो गया एक मोहबतों पर छोटी सी गजल और फिर मैं अपनी जगह लेता हूँ तो तरनुम में कहने के कोशिश करी है और क्योंकि बहुत बहुत चोटी बहर है तो इसको अगर मैं तहद में भी पढ़ता तो वो समझ में नहीं है मैं तोते की तरह बोलके चला जाता कहा आप से कहा आप से थजरा सुनो अशेर देखेगा एक है किसके कहा आप से थजरा सुनो लेरे दर्द दिल की सदा सुनो अशेर देखें यहां से किसी पेज में किसी पेज में हूं दबा हुआ कभी खून से था लिखा सुनो और यहां से देखिए सबने महबबतों पर सुनाया लेकिन जब महबबत परवान चड़के नीचे उतरती है जब उरूष चपने जवाल पर आती है तो क्या शेर बनता है शेर बनता है दो अंगूठियों दो अंगूठियों की जबान से दो अंगूठियों की जबान से दो अंगूठियों की खता सुनाया और भाई मेरा ये शेर एक तरफ और इस गजल के सारे शेर एक तरफ इतना बहतरीन शेर है ये तेरी आँख लब तेरी आँख लब पिटिकी हुई द्यान देना सारे सबी द्यान देना तेरी आँख लब पिटिकी हुई मेरी आँख ने क्या कहा सुनो कि तेरी आँख तो लब पिटिकी हुई मेरी आँख ने क्या कहा सुनो उसे दुश्मनों उसे दुश्मनों कमलाल था मेरे दोस्तों की दगा सुनो